देखो यार, मार्च आ चुका है और ये मंथ होता है टैक्स फाइलिंग करने का, और सबको ये प्रॉब्लम होती है कि यार टैक्स फाइल करना है, सीए को कांटेक्ट करते हैं, सब लोग टैक्सेस के बारे में मतलब परेशान ही रहता है टैक्सेस को लेके। अब इस बार प्रॉब्लम क्या है कि जो भी लोग नए नए STOCK MARKET में आए हैं, बहुत सारे लोगों ने STOCK MARKET में डीमैट अकाउंट खोला है और लोग स्टॉक्स को ट्रेड कर रहे हैं, और इस साल क्या हुआ, मार्केट इतना अच्छा भी रहा है तो सबको प्रॉफिट भी बन गया। बहुत सारे लोग हैं जो मेरे कुछ स्टूडेंट्स हैं या मेरे कुछ क्लाइंट्स हैं, उनको अच्छा अच्छा प्रॉफिट बना है इस टाइम पे। और सबका इस टाइम पे मेन क्वेश्चन ये है कि जो भी वो प्रॉफिट्स कमा रहे हैं स्टॉक्स से या फिर कोई ऑप्शन ट्रेड करके या कहीं पे भी ट्रेड करके, तो उस प्रॉफिट पे मुझे कुछ टैक्स देना पड़ता है सरकार को, या फिर ये मेरे को प्रॉफिट ऐसे ही मिल जाएगा? नहीं भाई, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो भी आप प्रॉफिट कमाते हो स्टॉक्स पे, इक्विटीज में इन्वेस्ट करके, उसमें टैक्स पे करना पड़ता है। अब बाय प्रोफेशन यार मैं कोई सीए तो नहीं हूं, बट मेरे को बहुत टाइम हो गया स्टॉक्स को ट्रेड करते हुए और मैं बहुत सारे लोगों का पोर्टफोलियो मैनेज करता हूं, और मेरे से बहुत सारे मेरे क्लाइंट्स और स्टूडेंट्स यही क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि सर इसका टैक्स कैसे फाइल करते हैं, टैक्सेस के बारे में क्वेश्चन। तो ये सब करते करते, नॉलेज इकट्ठा करते करते, और अपने घर में भी मैं सब फैमिली मेंबर्स का इनकम टैक्स फाइल वगैरह करता हूँ, तो मेरे को इस चीज के बारे में थोड़ी नॉलेज है। तो बहुत सिंपल से वर्ड्स में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि STOCK MARKET में जो भी लोग ट्रेडर्स होते हैं या फिर इन्वेस्टर्स होते हैं, दो ही मेन कैटेगरी है, और उसके बाद कुछ सब कैटेगरी डिपेंडिंग अपॉन कि कितने टाइम के लिए आपने किसी स्टॉक को होल्ड किया है। और ये भी मैं कैटेगराइज कर दूंगा आपके दिमाग में कि यार इन्वेस्टर कौन होता है और ट्रेडर कौन होता है और कौन कौन से परसेंटेज स्लैब में कौन कौन लाई करता है। तो आओ सिखाता हूं मैं आपको कैसे कैसे टैक्सेस लगते हैं स्टॉक इन्वेस्टमेंट्स पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलो देखो, आपने STOCK MARKET में ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट जो भी किया है, बट आपकी STOCK MARKET से जो इनकम होगी ना वो पांच ही टाइप्स की होगी। First is your dividend income, मतलब जो भी आपने स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया होगा उसके अगेंस्ट में आपको कोई ना कोई डिविडेंड आया होगा आपके बैंक अकाउंट में। सेकंड होता है इंट्राडे ट्रेडिंग, जो भी इंट्राडे ट्रेडिंग करके आप गेन करते हो, आपने इंट्राडे ट्रेडिंग में सुबह कुछ खरीदा, शाम को कुछ बेच दिया, मतलब कैश में आप जो भी चीज खरीदते हो तो वहां पे कितना टैक्स लगेगा। अब इंट्राडे में प्रॉफिट बने या नहीं बने, बट अगर प्रॉफिट बनेगा तो टैक्स देना पड़ेगा। थर्ड होता है आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, कि अगर शॉर्ट टर्म में आपको मतलब आपने आज खरीदा और तीन चार दिन या छह महीने साल भर में भी आपने कुछ बेच दिया स्टॉक, तो वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के अंदर आता है। तो वो भी अगर आपने कोई गेन किया है, मतलब आप सोच रहे हो कि मैं ये स्टॉक मैंने बाय कर दिया, सेल कर दूं, फिर बाय कर लिया, सेल कर दूं, तो भाई टैक्स पे करना पड़ेगा अगर वहां पे प्रॉफिट बुक किया है। फोर्थ होता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, कि अगर आपने कोई स्टॉक तीन साल, चार साल, पांच साल होल्ड करके रखा, उसके बाद बेचा है, तो उस पर जो भी टैक्सेस होंगे वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के अंडर आते हैं। और पांचवा जो सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोग फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेड कर रहे हैं, फटाफट कॉल पुट सब बाय चल रहा है, अब यहाँ पे टैक्सेस भी पे करने पड़ते हैं भाई। ये एक स्पेकुलेटिव बिजनेस के अंडर आता है, और बिल्कुल जैसे बिजनेस पे टैक्स लगते हैं वैसे ही अगर आप एफ एन ओ ट्रेड्स करते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं, तो उस पर टैक्स लगेगा। तो ये पांच टाइप की ब्रॉड कैटेगरी है। आपने यहीं कहीं से कोई ना कोई इनकम कमाई होगी लास्ट वन ईयर में, अगर कमाई है तो, मतलब एज ए STOCK MARKET में मुश्किल ही होता है लोगों का पैसा कमाना, बट चलो अगर कमा भी लिया तो उस पर कितना कितना टैक्स भरना है तो वो मैं आपको वन बाय वन एक्सप्लेन करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट इनकम जो आपकी होती है STOCK MARKET से, that is dividend income. जैसे आपको रेंटल इनकम आती है वो आप अपनी इनकम टैक्स में शो करते हो, मतलब आप जिस भी इनकम टैक्स स्लैब में लाई करते हो उसी में आपको अपनी dividend income भी ऐड करनी है और जितना टैक्स बनता है वो आपको पे करना है। जैसे अगर आप लेस देन फाइव लैक्स में आते हो तो कोई टैक्स बनता नहीं है, फाइव टू टेन लैक्स के बीच में आते हो अगर आप कुछ क्लेम कर लेते हो तो जितना भी टैक्स आपकी जो भी एक्स्ट्रा इनकम है उसके ऊपर बनता है उस इनकम में आपने dividend income ऐड कर लोगे और उस पर अपना टैक्स पे कर दोगे। अब डिविडेंड जो भी आता है वो टीडीएस कट के आता है, तो आप टीडीएस को क्लेम कर सकते हो। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ, अगर आपने कहीं से इंटरेस्ट पे पैसा लिया या फिर बैंक से पैसा लेके वहां पे इंटरेस्ट पे कर रहे हो और उस पैसे को आपने इन्वेस्ट किया हुआ है और वहां से आपको डिविडेंड की इनकम हुई है, तो जितनी भी आपकी dividend income है उसका ट्वेंटी परसेंट आप टैक्स से सेट ऑफ कर सकते हो। मतलब आपने सपोज पांच हजार रुपए आपको डिविडेंड आया और सपोज आपने वो पांच हजार रुपए जो डिविडेंड आया वो कहीं से तीन लाख रुपए इंटरेस्ट पे लिया हुआ था और उससे आपको पांच हजार रुपए का dividend income आया, वहां पे आपने सपोज कोई भी इंटरेस्ट पे किया है तो उसका ट्वेंटी परसेंट आप इस डिविडेंड से सेट ऑफ कर सकते हो। सपोज वहां पे आपने दस हजार रुपए इंटरेस्ट पे किया तो उसका ट्वेंटी परसेंट होगा जैसे दो हजार रुपए, तो दो हजार रुपए आप इस dividend income के अगेंस्ट सेट ऑफ कर सकते हो। अब जो सेकंड टाइप की इनकम होती है वो आपकी आती है जब आप इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हो। मतलब इंट्राडे में आपने कोई सुबह कुछ चीज खरीदी और शाम को बेच दी तो उसमें आपको टैक्स जरूर पे करना पड़ेगा। सपोज आप कोई भी स्टॉक बाय करते हो, सुबह आपने कोई स्टॉक सौ रुपए का खरीदा और शाम को एक सौ पांच रुपए का बेच दिया तो आपने पांच रुपए का प्रॉफिट किया। अगर आपने हजार स्टॉक खरीदे तो आपको पांच हजार का प्रॉफिट हो गया। अब इसको बोलते हैं हम स्पेकुलेटिव बिजनेस। तो आप एक स्पेकुलेटिव बिजनेस कर रहे हो और इंटरडे में जो भी आप ट्रेड करते हो, जो भी आपका प्रॉफिट होगा फॉर the year, और वो प्रॉफिट के ऊपर आपको अपने इनकम टैक्स स्लैब के हिसाब से ही आपको टैक्सेस पे करने होते हैं। और एक और बात बता दूं, अगर आपको इंट्राडे ट्रेडिंग में लॉस हुआ है तो आप फोर इयर्स तक उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। मतलब अगर अगले चार साल तक जो भी इंट्राडे ट्रेडिंग में आप प्रॉफिट लॉस करते हो उसके अगेंस्ट उसको सेट ऑफ कर सकते हो। इस साल में सपोज आपको पचास हजार का लॉस हो गया इंट्राडे ट्रेडिंग में, तो सेकंड ईयर अगर आपने सपोज बीस तीस हजार रुपए कमा लिया, फिर अगले साल आपने दस बीस हजार रुपए कमा लिया, तो अगले चार साल तक अगर आपने इस पचास हजार को कवर कर लिया तो आपको कोई टैक्स नहीं पे करना, तो आपको क्या होगा, प्रॉफिट लॉस आपस में सेट ऑफ हो जाए। नेक्स्ट आता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। मतलब अगर आप शॉर्ट टर्म में आपने कोई ट्रेड किया, मतलब आपने कुछ स्टॉक बाय किया और उसको पांच छह महीने साल भर में सेल आउट कर दिया, तो ये एक शॉर्ट टर्म, मतलब तीन साल से पहले अगर आपने किसी स्टॉक को बाय करके सेल कर दिया तो वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के अंडर आता है। और सरकार ने इसके ऊपर जो टैक्स लगाया वो है फिफ्टीन परसेंट। मतलब आपने जितना भी प्रॉफिट किया उसका पंद्रह परसेंट टैक्स पे कर दो। Stock buy sell buy sell करके थोड़े बहुत आपने जो भी ट्रेड्स किए उसमें आपने सपोज पचास साठ हजार का प्रॉफिट बना लिया, तो अब आपको क्या करना है, आपको उसको अपने इनकम टैक्स में फाइल करना है और आपको उसका पंद्रह परसेंट टैक्स पे करना पड़ेगा। मतलब पचास हजार का प्रॉफिट है तो साढ़े सात हजार रुपये आपका टैक्स बनता है। अब यहाँ पे जो भी आपने स्टैम्प ड्यूटी दी होगी, एस टी टी, टैक्सेस, ये सब लगते हैं। जब भी आप स्टॉक बाय सेल करते हो तो वो भी चेकआउट कर सकते हो कि भाई कितने टैक्सेस लगते हैं। अब मैंने कंपैरिजन वीडियो भी बनाया हुआ है डिफरेंट ब्रोकर्स का कि डिफरेंट ब्रोकर का कंपैरिजन किया हुआ है कि इसमें कितने चार्जेस लगते हैं, तो चाहो तो आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो, उसका लिंक दे दूंगा यहीं के डिस्क्रिप्शन में। बट पहले ये देख लो, उसके बाद जाके चेकआउट कर देना कि आपको टैक्सेस का समझ में आ जाए। आप यहाँ पे एसटीटी वगैरह का कोई डिडक्शन नहीं ले सकते। और अभी तक जो हम इंट्राडे ट्रेडिंग में बोल रहे थे कि वहां पे चार साल का सेट ऑफ हो सकता है, मतलब चार साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, बट शॉर्ट टर्म जो कैपिटल गेन है उसको हम आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। और आठ साल तक आपको जो भी प्रॉफिट, मतलब सपोज करो इस साल में आपको लॉस हो गया, तो अगले आठ साल तक आप जो भी प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस करोगे उसको आप इसके अगेंस्ट सेट ऑफ कर सकते हो।
तब आपको टैक्सेस पे नहीं करने। सपोज इस साल आपको पचास हजार का लॉस हो गया तो अगले आठ साल तक अगर आप इस पचास हजार को कवर करते हो तो आपको उसमें कोई टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा। तो ये आपको एक बेनिफिट मिल सकता है और इसको आप दोनों से सेट ऑफ कर सकते हो। मतलब अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी हो, मतलब कोई स्टॉक आपने तीन साल तक होल्ड करके रखा हो, उसमें अगर आपको कोई कैपिटल गेन हुआ या फिर कोई शॉर्ट टर्म आपने शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन किया, तो उन दोनों से इसको सेट ऑफ किया जा सकता है। तो ये तो मैंने आपको अपनी नॉलेज से बता दिया, लेकिन ये सब चीजें आपको अपने सीए से डिस्कस करनी पड़ेगी, तो आपका short term capital gain tax file करने का जो प्रोसेस है वो ईजी हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट टाइप है वो है long term capital gain tax. मतलब जो भी स्टॉक्स आप एक साल से ज्यादा होल्ड करके उसके बाद बेचते हो तो वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में काउंट होता है, अगर वहां पे आपको कोई प्रॉफिट हुआ है। अब इसमें देखो एक बहुत बड़ी छूट है, आप कोई भी होल्डिंग्स बेचते हो और आपको एक लाख तक लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है तो उस पर कोई टैक्स आपको पे करना नहीं होता, और अगर आपको उससे ज्यादा कैपिटल गेन होता है तो आपको उस पर सिर्फ दस परसेंट टैक्स देना होता है। मतलब शॉर्ट टर्म जो कैपिटल गेन था उसमें आपको फिफ्टीन परसेंट टैक्स देना होता है, but long term capital gain में आपको सिर्फ टेन परसेंट टैक्स ही पे करना पड़ता है। और इसमें भी सेम ही चीजें हैं कि आप एसटीटी का कोई बेनिफिट नहीं ले सकते, उसका कोई डिडक्शन क्लेम नहीं कर सकते। एंड यहाँ पे देखो कोई कैरी फॉरवर्ड का कोई सीन तो है नहीं क्योंकि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, बट अगर सपोज आपको लॉन्ग टर्म में कोई कैपिटल का लॉस हो गया तो आठ साल तक अगर आपको कोई भी कैपिटल गेन होगा लॉन्ग टर्म में, आप उन दोनों को आपस में सेट ऑफ कर सकते हो। तो लॉन्ग टर्म जो कैपिटल लॉस है वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के साथ ही सेट ऑफ हो सकता है, उसमें शॉर्ट टर्म नहीं हो सकता, क्योंकि शॉर्ट टर्म में तो देखो पंद्रह परसेंट टैक्स है और लॉन्ग टर्म में टेन परसेंट टैक्स है, तो सरकार अपना नुकसान तो कराएगी नहीं। तो आपको लॉन्ग टर्म को लॉन्ग टर्म से ही सेट ऑफ करना है एंड शॉर्ट टर्म को आप दोनों से कर सकते हो। अब देखो बाकी सबकी तो बात कर ली हमने, लास्ट वाले में सबको बहुत इंटरेस्ट है क्योंकि जो मेरा चैनल है उसमें मैं ऑप्शंस ट्रेडिंग, फ्यूचर्स ये सब बहुत ज्यादा बताता हूँ, ऑप्शन कॉल पुट बाय करना, सेल करना, ये सब चीजें दिखाता रहता हूँ। तो शायद बहुत सब लोग ऑप्शंस में ट्रेड करते होंगे और एफएनओ में जो आप ट्रेडिंग करते हैं उनमें कितने टैक्सेस लगते हैं वो जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड जो ये फ्यूचर एंड ऑप्शन जो कैटेगरी है, तो सरकार ये मानती है कि अगर आप एफएनओ में ट्रेड करते हो तो आपके पास ठीक ठाक दिमाग है, मतलब आप इसको एफएनओ ट्रेडिंग को समझते हो और तब आप ट्रेड कर रहे हो। बट मैक्सिमम लोग तो देखो ऐसा करते नहीं है, उनको एफएनओ वैसे समझ में नहीं आता और बस सिर्फ ये सोच के कि ऊपर जाएगा तो कॉल बाय कर लूँ, नीचे जाएगा तो पुट बाय कर लूँ, और ट्रेड करते रहते हैं और अपना लॉस करते रहते हैं। बट सरकार ये मान के चलती है कि आप एक इन्फॉर्म्ड ट्रेडर हो, मतलब आपको समझ में आता है ये सब चीजें, तब आप कर रहे हो। तो सरकार इसको कैटेगराइज करती है बिजनेस की तरह। So this is a speculative business category. अगर आप कोई भी स्पेकुलेटिव बिजनेस कर रहे हो तो उसमें सेम बिजनेस इनकम की तरह आपको टैक्सेस पे करने पड़ेंगे। तो इसमें जो भी आप टैक्सेस पे कर रहे हो, ब्रोकरेज पे कर रहे हो, उसको आप खर्चे में डाल सकते हो। और इसमें जो भी डिडक्शन है एटीसी के अंडर आती है वो भी आप ले सकते हो। और सपोज आपने यहाँ पे ट्रेड करने के लिए कोई इंटरेस्ट पे पैसा लिया, जो आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो उसका भी आप डिडक्शन क्लेम कर सकते हो। एंड जो भी एफएनओ की ट्रेडिंग होती है उसमें जो भी अगर आपको लॉसेज होंगे, वैसे तो जनरली लोगों को लॉस ही होता है, तो लॉसेज जो है वो एट ईयर्स तक कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं। मतलब जो भी इस साल में आपने लॉस किया होगा, मतलब उसको आप नेक्स्ट एट ईयर्स तक कोई भी प्रॉफिट्स आपको होते हैं तो उससे उसके अगेंस्ट आप सेट ऑफ कर सकते हो, तब आपको कोई टैक्स नहीं पे करना। बट जो भी प्रॉफिट होगा उसको बिजनेस, मतलब इसको एज अ बिजनेस समझो, एफएनओ ट्रेडिंग करते हो तो उसको एज अ बिजनेस समझो। तो जैसे कोई नॉर्मल बिजनेस में आप टैक्सेस पे करते हो वैसे ही आपको एफएनओ ट्रेडिंग को भी स्पेकुलेटिव बिजनेस कैटेगरी समझ जो भी टैक्सेस बनते हैं वो पे करने पड़ेंगे। तो अब मैंने आपको बता दिया कि जो भी आपको पांच कैटेगरीज, डिफरेंट कैटेगरीज है जहां से आपको इनकम आएगी स्टॉक ट्रेडिंग करके या इन्वेस्टमेंट करके, उस पर कितना कितना टैक्स आपका बनता है और कैसे कैसे आपको टैक्सेस पे करने हैं। अब मेरा यहाँ पे आपके लिए सजेशन क्या रहेगा, सपोज आप STOCK MARKET में ट्रेड करते हो, इन्वेस्टमेंट करते हो, इस साल आपने जो भी इधर उधर कर दिया, टैक्स समझ में नहीं आया कैसे पे करना है, इस वीडियो को देख के आपको समझ में तो आएगा, तो थोड़ा बहुत सीए से बात बूत करके आप समझ लेना और टैक्सेस फाइल कर लेना। बट नेक्स्ट ईयर से आपको क्या करना है, आपको टैक्स को प्लान करना है, तो आपको दो तीन चीजें कर लेनी चाहिए। मेरा सजेशन है, मैं ऐसा करता हूँ। तो आप क्या कर सकते हो, आप डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट्स रख सकते हो। मतलब आप क्या कर सकते हो, आप किसी एक अकाउंट में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, आप किसी एक अकाउंट में अगर आप कैश में ट्रेडिंग करते हो तो वो कर सकते हो, और एफएनओ के लिए एक डिफरेंट अकाउंट रख सकते हो। अब आपकी फैमिली में डिफरेंट फैमिली मेंबर्स होंगे तो उनके अलग अलग नाम पे अकाउंट खोल सकते हो। अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हो अभी ट्रेड के लिए और आप टैक्सेस वगैरह से इन चीजों से बचना चाहते हो तो एक सजेशन है कि आप किसी फीमेल के नाम पे एक अकाउंट खोल सकते हो जहां पे आप एफएनओ में ट्रेड कर सकते हो और वो उनके लिए एक, एक इनकम की तरह काउंट होगा। और जनरली फाइव लाख से नीचे अगर आपकी इनकम रहेगी तो आपको कोई टैक्स भी पे नहीं करना पड़ेगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए अलग अकाउंट, फ्यूचर एंड ऑप्शंस अगर ट्रेड कर रहे हो तो उसके लिए एक डिफरेंट अकाउंट रख सकते हो, ताकि आपकी टैक्स प्लानिंग भी सिंपल हो जाए और आपको समझ भी आ जाए कि यार यहाँ पे मैंने ये करा हुआ है, यहाँ पे मेरा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, यहाँ पे मेरा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट है। तो आई होप जो भी आप नए लोग अभी स्टॉक मार्केट में आए हो, जिनको स्टॉक मार्केट अभी अभी समझ में आया है और शायद कुछ ट्रेड इन्वेस्टमेंट करके कुछ प्रॉफिट भी बन गया है, तो उस पर क्या क्या टैक्सेस पे करना है, जो आपके क्वेश्चंस थे आई होप मैंने वो सारे आंसर कर दिए होंगे। फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन रह गया या कोई चीज मैं नहीं कवर कर पाया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं, मैं सारे क्वेश्चंस का ट्राई करता हूँ कि आंसर दूं। और, और कोई ऐसा टॉपिक लगे जो लगता है कि सर यार इस पे वीडियो बनाओ, मुझे ये चीज समझनी है, तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं ट्राई करूंगा मैं उन पे वीडियोस बनाऊं। और अगर इस टाइप का कंटेंट देखना पसंद है और लग रहा है कि यार मुझे स्टॉक मार्केट सीखना है, इस फील्ड में कुछ करना है, तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन पर ऑल कर दो, सो दैट फ्यूचर में जो भी ऐसा कंटेंट मैं पोस्ट करूँ रिलेटेड टू स्टॉक मार्केट्स आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग सी वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी ट्रेडिंग।